आज हम इस तरह की बूटी बनाएंगे इसको बनाना बहुत ही ज्यादा असान है फोर प्लाइ वूल से इसको बुना गया है और दस ने बनीडल का इस्तमाल किया गया है यह साइज नंबर 5 और 6 वालों के लिए है बड़ा चोटा आप बना सकते हो बहुत ही ज्यादा इजी है बिगनर्स भी बड़े अराम से इसको बना लेंगे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और बेल के बटन को दबा दीजिए ताकि आने वड़ी वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिल सके चलिए जल्दी से हम इसको बना लेते हैं इसके लिए दो कलर की बूल और यह जो हिस्सा है इसे टाइट की स्टीज में टपेट लेते हैं उगलियों की मज़ से गोल को ऐसे मोरती जाएं और फंदे बनाते जाएं 52 फंदे हम बनाएंगे बचे हुए धागे को इस तरह से कठा करके पोटली बना लीजिए गए इसके साथ हम स्टीचिंग करेंगे अभी हम इसकी बनाई कर लेते हैं बनाई हम कुछ इस तरह से करेंगे फर्स्ट फंदे को हमें बिना बुने उतारना है आगले फंदे से इस तरह से वोल्टा बुनते हुए फर्स्ट श्रोग को पूरा करेंगे लास्ट का जो स्टिच है इसे हम इस तरह से सीधा करके पुनेंगे ठाके को पलट लेना है अभी हमें 19 फंदे इस तरफ और 19 फंदे इस तरफ और बीच में 14 फंदों की बुनाई करनी है और ये देखें हमें किस तरह से करना है फर्स्ट फंदे को हमें बिना बुने उतार लेना है और अगले फंदे से हम बुनाई को शुरू करेंगे और यहीं से हम कलर भी एड़ कर लेंगे ये दो फंदे हो गए है और यहां पर देखें ये जो धागा है इसे हमें इस तरह से साथ में ही मोड़के रख लेना है दो और ये तीन ये टोटल चार फंदे हो गए हैं चार फंदे बुनने के बाद हम एक फंदा स्किप कर लेना है और एक फंदे की बुनाई हम कर लेंगे फिर एक फंद जो है स्किप करेंगे और एक फंदे की बुनाई हम कर लेंगे एक फंदे को स्किप करेंगे एक बुनेंगे इसी तरह से हमें 19 फंदे कर लेंगे चार ये है छे, आठ, दस, बारा, चौदा, सोला और ये एक फंदा और इस तरह आएगा और ये 19 फंदे हो जाएगे यहां से हम 14 फंदों की गिंदी करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा आगे फिर से हमीं सेम ही धोराना है, एक फंदे को स्किप करेंगे और एक को बुनेंगे, एक को स्किप करेंगे, एक को बुनेंगे, एक को स्किप करेंगे, एक को बुनेंगे, ये वाले भी हमारे पास टोटल 19 फंदे हैं, आप यह कम या ज्यादा भी कर सकते हैं अपनी मल्ची से बीच के फंदे कम दिखा सकते हैं या फिर बीच के फंदे जो है वो ज्यादा दिखा सकते हैं तो यह आप अपनी मल्ची के मताबक भी कर सकते हैं यहां पर देखें चार फंदे बचे हैं और चार फंदे हमें यसे ही प हमारे 2 रोछए हैं ठीक अभी आभी तीसरा रोट देखें हमें किस तरह से बु나 हैं कि फ़ृस्ट फंदे को बिना बुने boca उतारेंगे और अगले से बुनाई शुरू करेंगी चार पने हमने उंटे बुल लिए हैं अभी हमें ये वाले फंदे को फिर से स्किप करना है इसके लिए धागे को दूसरी तरफ करेंगे फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और ये वाला फंदा अगला बुल लेंगे इसको स्किप करना है इस तरह से अगले फंदे को बुल देना है थागे को पल्टेंगे एक स्किप कर लेंगे और अगले फंदे को बुल लेंगे तो ऐसे हमें सारी फंदे बुल लेंगे अब यह बीज के 14 फंदे चों है वह भी हमें उल्टा उल्टा पुनते हुए पुरे कर लेने हैं अब हमें अब बीज के 14 फंदे चूंहें वह बुल पुरे कर लेने हैं अब यहां पर फिल्ट से वही धर आएंगे धाड़े को पीछे करेंगे यह फंदे को स्किप कर लेंगे अगले को बुल लेंगे कि सेम बैसे ही जैसे हम ने पीछे किया है यह तीसरा रो भी हमारा कम्प्लीट हो गया है यह लास्ट के स्टिच है अब यहां पर देखें यह एक हमारे पास जो है वह वाइट कलर का है दो तीन और यह लास्ट का है इसे हम इस तरह से सीधा कर भी बुल देंगे यह तीन रो हमारे कम्प्लीट हो गए चौथा रो देखें किस तरह से बुलना है चौथे रो भी हम यह कलर को जो है बदल लेना है तगले फंदे से एक को स्किप करेंगे और इसको हम अपने साथ इस तरह ही रखेंगे और सारे फंदे जो है वह हम उल्टा उल्टा बुनते ह होए एक ही कलर के साथ बुन लेने हैं जो स्किप किये हुए है यह वाले यह भी हम बुनेंगे कि चौथे रो को सारे फंदे हमें बुनने हैं स्किप किये हुए भी और दूसरे भी एक ही कलर के साथ अभी जो लास्ट का स्टिच है वह हम उल्टा ही बुनेंगे यह अभी यह पांच बारो है पांच मेरो को हमें सीधा बंदा है सीधा सीधा बुनते हुए यह पांच मेरो जो है वह हमारा कंप्लेट हो जाएगा लेकिन यह जो डिजाइन है यह चार रो का ही है यह आपको याद रखना है अब आमने क्यूंकि सीधा सीधा बुना है तो यह वाले जो स्टिच है इसको भी हमें सीधा ही बुनना है क्यूंकि अगला रो हमारा उटा होगा ठीक है, अभी हम इसी design को फिर से दोराएंगे और 4 रो फिर से बुनेंगे, अभी मैं यहां पर आपको धागा फिर से बदलना बता देती हूं, यह देखें, यह धागा हमारा इस तरफ रहना चाहिए, और first stitch को हमें बिना बुने उतारना है, और अगले stitch से जो है वो बनाई श बुनेंगे, 6 होगे, एक को skip करेंगे, एक को बुनेंगे, ऐसे ही हमें 19 फंदे बुन लेना है, जैसे हमने शुरू में बुने थे, यह देखें, यह हमारे 19 फंदे, यहां तक जो है वो complete हो गए है, अभी आगे के जो हैं वो हम, उन्टा उन्टा बुनेंगे, 14 फंदे, यह बीच के 14 फंदे हैं, एक, तो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, अभी यहां से फिर से हमें एक फंदे को skip करना है, और एक को बुनना ऐसे हैं, वैसे ही जैसे हमने शुरू आत्मे किया था, और लास्ट के जो चार फंदे हैं, वो हमें एक ही रंग के साथ पुनने हैं, ठीक है, इसको skip कर लिया, और इसको हमें एक ही रंग के साथ पुनना है, लास्ट का जो स्टिच है, वो हम इस तरह से सीथा करके पुनेंगे, अभी यहां पर देखें, यह जो स्टिच है, वो आपको किस तरह से पुनना है, इसको ऐसे आप निकालोगे, और धारे को ऐसे घुमा कर उपर से लगोगे, तो यह वाले स्टिच ऐसे उल्टे आपको पुनने है, तो ही साइड से यह स्टिच जो है, जब हमें आगे जो स्ला करना है, दूसरे रो में, जैसा कि मैंने आपको बताया है, कि यह चार रो का ही डिजाइन है, दो में हम दो कलर का इस्तमाल करते हैं, और दो डिजाइन में हम एक ही कलर के साथ, उल्टा और सीधा बुनते हैं, साइड के जो स्टिच है, वो सेम आपको ऐसे ही बुनने हैं, ज यह last का stitch है और यह हमें सीधा करके बुन रहे हैं तो इस तरह से यह design जो है वो नजर आएगा अभी हमें पूरे रो को white color के साथ जो है पोरा उल्टा उल्टा बुन लेना है और फिर सीधा सीधा बुनना है और लास्ट का stitch आपको याद रखना है जब भी आप white color के साथ बुनोंगे तो लास्ट का stitch उल्टा बुनना है और जब सीधा बुनोंगे तो लास्ट का stitch सीधा ही बुनना है तो ऐसे ही हम बुनाई को continue रखेंगे आगे तक तो मैं ऐसे complete करती हूं फिर आपको दिखाते हूं यहां से लेकाद यहां तक 101 रो जो है वो मैंने बुने हैं अभी हमें क्या करना है यह जो धागा है यह हम कट कर देंगे आप अपने प्यार के मताबक किस को किस तरह से नाप सकते हैं वो देखें इस तरह से आप प्यार को ऊपर रखें एड़ी यहां पर आने चाहिए और यह देखें छोटी जो उंगली है उसके नीचे के हिससे तक हमें इसकी लंबाई को पूरा करना है और चोड़ाई और लंबाई हम इसकी मेजर्मेंट करें तो इसकी चोड़ाई जो है वो यह देखें ा आ apostle कि न강जेंट कर लंबाई है और लंबाई तक यह दो 산 helemaal एस तक है तो प्वाइंट जो है को इस तक है तो तरह से आप इसकी को मेजर कर सकती हैं तो अभी हमें क्या करना है यहां से फंदों को कम करेंगी आइए अब हमें इसमें फंदे कम कर लेते हैं उससे पहले मैं आपको बता दूं यहां पर मैंने दो रो जो है वो बिजंटा कलर के बुने हुए हैं अभी हमें वाइट कलर के साथ जब उल्टा रो बुनना है तब हमें क्या करना है तो देखें यह वाला जो धागा है वो हम अंदर की तरफ रख लेंगे पूरे रो को हमें उल्टा-उल्टा ही पुन लेना है अभी हमें कुछ नहीं करना तो जब सीधा रो बुनेंगे तो हमें 2 फंदों का एक करना है एक्स्टा जो धागा होगा हो हम कट कर देंगे अभी जो स्किप किये वह फंदे है न वह हमें बुनने है इसलिए अभी इसी रो में हमें फंदों को कम नहीं करना है कि इस रो को बुनने के बाद 102 रो जो है वो हो जाएंगे लास्ट का स्टिच जैसा मैंने आपको पताया था जब उल्टा रो बाइट का लिटके साथ दूना है तो उसे उल्टा ही दूना है ठीक है अभी हम सीधी तरफ से जब बुनाई करते हैं तो अपी हमें क्या करना है दो फंदों का एक करना है ठीक है तो उसके लिए हमें बुनाई जो है वो पीछे की तरफ से करनी है यह स्टिच इस तरह से उठाएंगे और पीछे की तरफ से ऐसे दो फंदों का एक कर देंगे इसमें आप खंदों खुआ दो तशी को से बंद कर सकते हैं और स्टिचिंड भी इसी दो तरीकों से हो सकती है जैसा कि मैं अभी दा रही ही दो खंदों का एक करके ऐसा है कि इसको एक ते बार में सारे खंदें बंद कर लीजिए और इसको दोनों तरफ array कर किinar लेंगे जैसा कि मैंने पीछे कई वीडियो में इस तरह की स्टिचिंग को दिखाया हुआ है अगर आप कोई ऐसे मुश्किल लगे तो फिर आप वो वली वीडियो देख कर ये स्टिचिंग कर सकते हैं सारे फंदे एक ही बार में बंद करें और आगे के हिस्से को सिलें इसमें हम सारे श्टिच को कठा करके एक जो है रिंग बनाएंगे तो इस तरह असानी लगे आपको उस तरह सिल सकते हैं इस तरह से हमारे फंदे आदे हो गए हैं अभी हमें क्या करना है पूरे रों को उल्टा उल्टा भूल लेना है अभी आगे हम बनाई नहीं करेंगे तो इस तरह से लास्ट के जो रों है वो हमारे पढ़ेंगे स्टिचिंग के लिए हमें जितना धागा चाहिए होगा वो रख लेंगे और इसे कटिंग कर लेंगे और इसी धागे को हम डालेंगे नीडल में अभी हमें सारे उकंदे इस नीडल में उता लेने हैं इस धागे को पूरी तरह से आपको खीच देना है थाकि यहां पर एक रिंग बन सके यह जो होल है इसको हम पुल्टी साइड से बंद करतेंगे अच्छे से अभी हमें इस एले की स्टिचिंग करनी है ठीक है तो वो देखें हमें किस तरह से करनी है यहां से स्टिच को उठाना है ऐसे और यहां से उठाना है अभी यह जो स्टिच है यह देखें यह वाला यह उठाएंगे और यह वाला स्टिच उठाएंगे और आगे देखें यह जो स्टिच है यह दो यह उठाने हैं और यह दो स्टिच हैं यह वाले यहां से, ऐसे उठाने है, फिर यह देखें, यह स्टिच, ठीक, और यह स्टिच, और यहां पर देखें, यह दो, और यहां पर देखें, यह वाले, यह जो वाइट इसना है, तो यह इस तरह से यहां से उठाना है, हमें, यह से, और यह वाला एरिया है, यहां से स्टिच पर उठालेंगे, और यहां से उठालेंगे, फिर यह याद रखेंगा, यह देखें, यहां भी इच से, ठीक, यहां से, यहां से, वाइट को वाइट के साथ, मिजंटा को मिजंटा के लाइनों के साथ मिलाते जाना है, बस रसीखते जाना है, और धागे को खेंचेंगे, ऐसे, और यह इस तरह से मिल जाएंगे, तो ऐसे ही इसकी स्टिचिंग यहां तक हम कर लेंगे, यहां तक इसकी स्टिचिंग प्याने कर लिए है, पैर में डाल कर भी हम इसे देख सकते हैं, जितना आपको उपर का इसा जो है वो बंद करना है, तो उसे साथ से आप बंद कर सकते ह कि कहाँ तक आपको isko बद करना है तीकै तो मैं यहीं तक इसको रखोंगे और यहां से हम इसको बंद कर देते हैं में अभी हमें एकी बार इस तरफ को आगे को लेके जाना है और फिर नीचे की तरफ ऐसे २ह से यहां पर दो बार हम इसको निकालेगे इसे और फिर बैक स्टिच करेंगे, और यहीं पर हमें एक नॉट लगा देनी है, अब पीछे से करेंगे, यहां से लेकर यहां तक इसको स्टिच करतेंगे, और इसको सीलते जाना है, कोई भी स्टिच आपको मिस नहीं करना है, नहीं तो फिर एक साइड जो है लंबी हो जाएगी और एक छोटी हो जाएगी, दोनों तरफ से बराबर स्टिच को सुई में उठाते जाना है, बहुत ही ज़्यादा इजी है इस तरह से स्टिचिंग करना और लाइन के साथ लाइन भी मिल जाती है, अगर आपको यह मुश्किल लगे तो उल्टी साइड से भी आप इसको सिल सकते हो, यह पूरी स्टिचिंग हमने कर ली है, यह लास्ट का नीचे का हिस्सा रह गया है, तो पूरा हम एट की तरह से सिलते हुए इसको कंप्लीट कर देंगी, लेकर नीचे भी हम स्टिच बराबर उठाते हुए इसको पूरा कर देंगे, थोड़ा सा धागे को कीजते जाना है और सिलते जाना है, और उपर से यह बिल्कुल अच्छी प्रिशिंग आ जाएगी, उल्टी तरफ से सिलते हुए भी आपको स्टिच के साथ स्टिच मिलाते अब ही यह वाला जो एरिया है, इसके आप उपर आप क्रोशे करना चाहते हैं, कर लो नहीं तो आप इसको ऐसे भी पहन सकते हो, तो यहां से मैं इसके उपर क्रोशे करने के लिए शुरू करूंगी, यह वाले स्टिच के उपर से, एक लोप पना लेना है और उसे ही हम इस स्टिच के बेज में से निकाल लेंगे, यह जो एक्स्ट्रा धा गया है, यह मैंने साथ में ही ले लिया है, आप चाहें तो इसे करें, चाहें तो स्किप भी करते हैं, ऐसे भी पहन सकते हैं, यहां पर मैं आपको बता दूँ कि अगर यहां पर आप ग्रोश्य नहीं भी करोगे, तो उपर का हिसा फिर भी खुबसूरत ही लगेगा, तो इसमें थोड़ी सी फिनिशिंग आ जाती है, अगर आपको करना आता है तो कर लें, बहुत ही असान है, बस स्टिच के साथ स्टि नीशे की तरफ भागे को यहां पर एकठाच सा कर देंगे, यानि के स्टिच के बीच में से निकाल देंगे तांकि यह खुले नहीं, तो यह अच्छी तरह से इसकी उपर की फिनिशिंग जो हो जाती है, तो आएए अब हम इसको पहन कर देखते हैं, पहने के बार यह कुछ इस तरह से नज़र आएगी, I hope मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें, और अगर कुछ पूछना चाहते हैं, तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, इंशाल्ला आपसे अगली वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तक तक के लिए, अल